नमस्कार आप देख रहे हैं तेश्खवर 24 और वर्थे खबरों का प्रदेश भर में हाली में संपन्ध हुई प्रटवारी परिक्षा में घोटाले का आरोप लगने के बाद भूले प्रदेश में परिक्षा को लेकर जाँच शुरू कर दीगे आज रिवा में भी इसी पटवारी परिक्षा पर लग रहे आरोपों की जाज करने पहुँचे इस यवानिर्वित नयाधिश आर के वर्मा के द्वारा रिवार राजनिवास में परिक्षा में संबन्धित विभिन अभ्यर्तियों से 1-2-1 चल्चा की गई इस दोरान अभ्यर्तियों ने जाज तीन के सामने अपनी बाते रखे लेकिन सभी अभ्यर्तियों की माग थी कि इसका निराकरण जल्च से जल्च पूर पटवारी परिक्षा की परिनाम का निराकरण की आ जाए जिससे उनकी समस्याओं का समध्हान हो सके इस दुरा दिवाराज निवास में अभ्रती भी पहुंचे जिनका चयन पटवारी परिक्षा में हो चुका है साथ ही वह अभ्रती भी गए थे जो इस परिक्षा से असंतुष्ट है और भोताले के संबन में विदुन बाते कर रहे हैं हम आपको बता दे कि संपन हुई पटवारी परिक्षा के जारी हुए रेजल्ट के बाद बड़े स्तर पर धर्टाचार की जाने का मामला उजागर हुआ था जिसके बाद एक जाच टीन रथित दी रही है जो अब परदर परद जाच कर रही है हम पाए जाते हैं कि हमने कोई धानली के तो हमें बाहर निकाल दिया जाए बस यह है कि न्युक्ति जो है समय सीमा पर दी जाया है यह तो देखिए हम रीवा का बता सकते जहां हमने सेंटर दिया है जहां हम रह रहे हैं वहां की बात कर सकते अगर किसी इंस्टिट्यूट की अगर बात चल रही है तो वह जाच कवीशा चल रहा है जाच हो यह सब जाच कवीशा है बस हम यह चारे जाच समय सीमा पर निश्चिप की जाए हम एक डेट दे दी जाए कि यह जाच इस तरिक तक पूर्ण हो जाएग अगर यह सिलसला चलता रहा तो फिर कंटीनू रहेगा यह परिष्ट है कि यह परिखरी अगर रुके न हो तो यहां भी ना आते हैं अपनी जौइनिंग पा गया थे हम लोग अपना जॉब कर रहे होते हैं बाकी जो भी हुआ है सब डीवी में सब बाहर हो जाते हैं सर अपने आपको संगीदा करमी कहता है और संगीदा कोटे की सीड ले जाना चाहता है जिसमें एक सवाल यह पैदा होता है इसी पटवारी से जुड़ा मामला है सर सर चार अपरेल को फिंगर क्लोनी की रिपोर्ट आती है रिपोर्ट भी दर्ज होती है पर उसके बाद वो बच्चे कहां गये उसमें क्या जाज हुई इसकी रिपोर्ट आज तक नहीं आ पाई अब जच साहब को बठाया गया था जाज करने हमने जित्ते भी सबूत थे कि दो हो चैँ हजार हो गलत गलत होता है और गलत परिक्षाओं का रिजल्ट नहीं चारी करना चाहिए फोन रस्त करना चाहिए फ्रेश परिक्षा लेने चाहिए और इसमें यह सर आजी टीम आईए सुबह दस बजे आज चली भी जाएगी दो बजे एक सिंगल जज कमणी क अगर गलत पाए जाता है तो जाच निरस्थ होनी चाहिए परिक्षा और मद्द प्रते सरकार्मी निरस्थ हुई है अगरी कल्चर में यही चीच महामला सामने हुआ था कुछ साल पहले 2021 में वह भरती निरस्थ हुई फ्रेश वेक वेकंसी जारी हुई वही चीजह हम पटवा हम लोग पटवारी भरती परिच्छा के चैनी तुब नहीं दो आ रहे हैं हम लोग का 31 जून करमों का रिजल्ट आया था उसके बाद रिजल्ट आने के बाद गलत आरोब लगाये जाने लगे पच्छो जाजिंग का सलेक्सितन नहीं हुआ कुछ कोचिंग वाले कुछ यू कि एक यूग बटा दिया जाहां चायों कि उसके बाद नुगति कोई होगी मतलब किया रिपोर्ट आई उसके बाद निउकति होगी अब कब रिपोर्ट आएगी नियुक्ति के संब्द हम लोग कोई भी तर्या सॉसन नहीं दिया गया हम लोग भोपाल में तीन से चार बाग उगर अंदोलन के चुके हर जीलों में हम लोगों ने आंदोलन किया लगभा पची से तीस दार लेटर हम लोगों ने सीम साफ को है चुनाव और आचाय सिंता के पहले हम यहीं रिवा से ही हैं लोग यह भी कह रहे है कि सब का साल का उसके बाद नौपरी करता है पार साल का इस्पिरियस लेकिया और इस्टाप लाता है यह तुसे जैसे यह संवीधा की आप बात करें जुना फ़र्जी संब्द है उसमें फॉर्म भर रहे थे उसमें पास यहां टिक करना था कि आप संवीधा हैं अभी कलांग कई लोग जा साइवर काफे वाले गल्ती कर देते कह लोग जान बूशी गल्ती कर देते यह तो डाकुमेंट वेरिफिकेशन का संबंध है यह डीवी में बाहर हो जाएंग यह लोग व हमें सीमा में जांच हो कि जो गलत हो तो बाहर हो हम लोग जांच के खिलाफ नहीं है जी से हम लोग मिलने हैं जाज साब से रिक्वेस्ट करने आए हैं जल्दी से जल्दी जांच परक्रिया पूर हो हम लोग चैनित लोगों साथ अन्याय ना हो हमारे सा अन्याय हो हम लोग क नियुक्ति की प्रफिया जल जल श्टार्ट हो और कोई गलत पाया जाते हैं उसको बाहर किसे हम लोग साथ में हैं लेकिन हम लोग तो गलत नहीं हैं हम लोग मेहनत से पास हो हैं हम लोग के साथ अन्याइब